Hello friends, welcome to our channel Trending Pradesh, जहां आपको झारखंड के गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड इंफॉर्मेशन और उसकी तैयारी के लिए स्टडी मटेरियल्स प्रोवाइड कराए जाते हैं। आज 23 नवंबर है और आज के लिए झारखंड के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बन सकते थे उन सभी को आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। So lots of question to be discussed. First question है, झारखंड में कोल विद्रोह दिवस कब मनाया जाएगा? यह क्वेश्चन झारखंड जनरल स्टडीज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पोर्टेंट है। ऑप्शंस हैं 10 दिसंबर, 11 दिसंबर, 12 दिसंबर या फिर 13 दिसंबर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 11 दिसंबर। आइए इसके बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। फर्स्ट पॉइंट है, कोल विद्रोह के 189 इयर्स पूरा होने के उपलक्ष्य में और वीर बुधु भगत समेत हजारों वीर शहीदों की याद में 11 दिसंबर को मोराबादी मैदान में कोल विद्रोह दिवस मनाया जाएगा। मोराबादी मैदान रांची जिले में स्थित है। इस कार्यक्रम में संथाल, उरांव, मुंडा, हो, चेरो, खरवार, भूमिज, बेदिया, करमाली, लोहरा, महली, चीक बड़ाइक समेत 32 आदिवासी समुदायों के प्रतिनिधियों को भी आमंत्रित किया गया है। इस अवसर पर कोल विद्रोह का इतिहास और आदिवासी समुदाय पर इसका महत्व क्या है, इस पर जानकारी दी जाएगी। कोल विद्रोह Jharkhand Jharkhand JSSC point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसका छोटा सा डिस्क्रिप्शन आप जान लीजिए। आदिवासियों का महान कोल विद्रोह 11 दिसंबर 1831 से शुरू होकर अप्रैल 1832 तक चला था। यह विद्रोह मूल रूप से जमीन, स्वशासन व्यवस्था, धर्म और भाषा की रक्षा के लिए किया गया था। तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या था और ये कब से कब तक चला था, ये दो पॉइंट इंपॉर्टेंट है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Magadh C H P C C L से पाँच सौ सत्ताईस दशमलव एक एक करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट का कॉन्ट्रैक्ट झारखंड की किस इंडस्ट्री ने हासिल किया है? ऑप्शंस हैं सेल, एच ई सी, हिंडाल्को या फिर टाटा स्टील। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, H E C, heavy corporation engineering limited. आइए इसके बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। कोरोना काल में एच ई सी ने Magadh C H P C C L के प्रोजेक्ट का कॉन्ट्रैक्ट हासिल किया है। यह कॉन्ट्रैक्ट पाँच सौ सत्ताईस दशमलव एक एक करोड़ रुपए का है। जो प्राइस एच ई सी ने कोट किया था उसे एल वन श्रेणी में रखा गया है। देखिए, जब भी कोई कॉन्ट्रैक्ट डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है तो उससे पहले उसकी बिडिंग की जाती है और जो सबसे कम कोटेशन जिस कंपनी का रहता है उस कंपनी को यह कॉन्ट्रैक्ट दे दिया जाता है। तो उसी में सबसे कम बिड जो था एच ई सी का था और एच ई सी को इसी कारण से यह कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है।
मगध ओसीपी पर यह कोल हैंडलिंग प्लांट 20 एचएमटीए क्षमता का होगा। इस वित्तीय वर्ष में एचईसी ने पहले से ही दो बड़े ऑर्डर प्राप्त किए हैं। यह दोनों ऑर्डर कोल हैंडलिंग प्लांट्स के ही हैं। इनमें से एक नदन कोलफील्ड लिमिटेड के ब्लॉक बी सीएचपी के लिए है, जिसकी वैल्यू एक सौ सड़सठ दशमलव चार पाँच करोड़ रुपए है। अगर आप हम लोगों के करंट अफेयर्स से लगातार जुड़े हुए हैं तो ये सेकंड पॉइंट से आप अपडेटेड होंगे। थर्ड पॉइंट है, दूसरा south eastern coalfield limited के गेवरा सीएचपी प्रोजेक्ट है। इसकी वैल्यू करीब 615 करोड़ रुपए है। मगध सीएचपी प्रोजेक्ट एचईसी का तीसरा प्रोजेक्ट है। एचईसी ने पिछले वित्त वर्ष में भी दो अलग अलग ऑर्डर से 250 करोड़ रुपए प्राप्त किए थे। अभी अगर आप एचईसी के वर्तमान स्थिति के बारे में अवगत ना हो तो आप ये जान लें कि एचईसी की स्थिति काफ़ी ख़राब हो चुकी है। जिस समय इसका स्थापना किया गया था, जो ऑब्जेक्टिव से इसका स्थापना किया गया था, धीरे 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 वो पूरा गिरता, मतलब इसका डिक्लाइन, डिक्लिनेशन में ही है ये। तो कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं, जैसे कि एचईसी की स्थापना 1958 में रांची में हुई थी। थ्री, तीन मेन प्लांट्स हैं। पहला है HMBP, heavy machine building plants, और एचएमटीपी, दूसरा है हेवी मशीन टूल प्लांट्स जो कि चेकोस्लोवाकिया के साथ कोलैबोरेशन में बनाया गया था। जब आप एचईसी के बारे में पढ़ेंगे, किताब में जो डेटा दिया गया है तो उसमें डायरेक्ट लिख दिया जाता है कि एचईसी की स्थापना चेकोस्लोवाकिया के साथ कोलैबोरेशन में की गई थी, लेकिन एचईसी का कौन से प्लांट के एस्टैब्लिशमेंट किया गया था ये मेंशन नहीं है। तो आप याद रखेंगे एचएमटीपी का जो एस्टैब्लिशमेंट था वो चेकोस्लोवाकिया के साथ कोलैबोरेशन में किया गया था। और थर्ड प्लांट है एफपीपी यानी कि फाउंड्री फोर्ज प्लांट। अगर इन तीनों प्लांट्स को कंपेयर किया जाए तो एफपीपी जो है वो सबसे बड़ा है एरिया वाइज में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के किस जिले में 200 बेड का सुपर स्पेशलिटी चेन्नई अपोलो अस्पताल का निर्माण किया जाएगा? आपके ऑप्शंस है रांची, दुमका, बोकारो या फिर धनबाद। ये बोकारो में भी एक सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल का निर्माण किया जा रहा है, लेकिन ये कैंसर को डेडिकेटेड है। लेकिन ये जो ओवरऑल सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल है अपोलो का, ये रांची में कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है। एक्चुअली ये 2012 में ही इसे अलॉट कर दिया गया था, लेकिन इसको ज़मीन के लेकर इसे कुछ समस्या था, जिस कारण से इसमें कंस्ट्रक्शन कार्य रोक दिया गया था। आइए इसके बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। राजधानी रांची के डोरंडा घाघरा बस्ती में 200 बेड का सुपर स्पेशलिटी चेन्नई अपोलो अस्पताल का निर्माण किया जाएगा। 11 सितंबर 2012 को ही रांची नगर निगम ने पीपीई मोड पर अस्पताल के निर्माण का निर्णय लिया था। अगर आपने इंडस्ट्रियल पॉलिसी अच्छे से पढ़ा है तो आपको पीपीई मोड अच्छे से पता होगा। पीपीई मोड का मतलब होता है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड। ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है इंडस्ट्रियल पॉलिसी 2016 से, पीपीई मोड और एक सिंगल विंडो मैकेनिज्म। ठीक, 2014 में हेमंत सोरेन ने योजना को हरी झंडी दी थी, लेकिन जिस स्थान पर हॉस्पिटल बनना था वहां तक पहुंचने के लिए सरकारी रास्ता नहीं था। निर्माण में सबसे बड़ी अड़चन रास्ते को लेकर थी, जिसे कि अब सुलझा लिया गया है। 29 लाख की लागत से 180 फीट लंबी सड़क का निर्माण रांची नगर निगम के द्वारा किया जा रहा है। हेमंत सोरेन सरकार के एक साल पूरे होने पर अस्पताल का शिलान्यास इनॉग्रेशन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा किया जाएगा। झारखंड बिहार अभी प्रेजेंट में क्या सिचुएशन है और ये हॉस्पिटल खुलने से किस तरह से मदद मिलेगी, इसे आप समझ लीजिए। झारखंड बिहार समेत पड़ोसी राज्यों से बड़ी संख्या में इलाज के लिए लोग चेन्नई अपोलो का रुख करते हैं। अस्पताल के निर्माण पूरे हो, हो जाने से बाद में बेहतर इलाज के लिए लोगों को चेन्नई जाने की जाने की झंझट से मुक्ति मिल जाएगी, यानी कि कोई भी बड़ा बीमारी का इलाज अब रांची में ही हो जाएगा। तो इससे सिर्फ झारखंड को ही नहीं, झारखंड के जितने पड़ोसी राज्य हैं, बिहार हो गया, बंगाल हो गया, उड़ीसा, इन सभी राज्यों को भी इस अस्पताल के बनने से मदद पहुंचने वाली है। अब मैप में अब अब यहाँ पर रांची का जिक्र हुआ है तो आप मैप में देखिए रांची, रांची किस ज़िले के साथ बाउंड्री शेयर करता है? वेस्ट बंगाल। और ये कितने डिस्ट्रिक्ट्स को टच कर रहा है? अब सरायकेला, खरसावां, खूंटी, गुमला, लोहरदगा, लातेहार, चतरा, हजारीबाग और रामगढ़। टोटल कितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं? टोटल 8 डिस्ट्रिक्ट्स हैं। गठन की बात की जाए तो रांची का गठन 1899 में किया गया था। साक्षरता दर कितनी है? 76.06%। अनुमंडल 2 है, रांची सदर और बुंडू, और सेक्स रेशियो है 949। टोटल प्रखंड की बात की जाए तो टोटल 18 प्रखंड है। बहुत लोगों ने कमेंट किया था कि टोटल 22 प्रखंड है, तो 4 जो एक्स्ट्रा प्रखंड प्रखंड अभी ऐड किए गए हैं, आप उनका नाम बताएं, क्योंकि ये जो Ranchi website, Ranchi district administration का आप वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको सिर्फ 18 ब्लॉक्स के बारे में ही जानकारी दी वहाँ से मिलती है। तो इसलिए जो, जो ऑथेंटिक डेटा है आप उस पर लिखेंगे एग्जाम में, अगर कोई डेटा क्वेश्चन जिससे आता है तो। टोटल विधानसभा क्षेत्र कितने हैं? 7। रांची, हटिया, कांके, मांडर, तमाड़, सिल्ली और खिजरी। प्रमुख नदियां हैं स्वर्ण रेखा, दक्षिणी कोयल, शंख और हरमू नदी। और जब भी रांची का जिक्र हो आप हमेशा याद रखेंगे एक जगह का जिसका नाम है मैक्लुस्कीगंज। यह विश्व का एकमात्र एंग्लो इंडियन गांव है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है रांची के लिए कि राज सबसे ज़्यादा सर्वाधिक साक्षरता दर जो कि लिटरेसी रेट है वो रांची का ही है। कितना है? 76.06%। और सर्वाधिक पुरुष साक्षरता दर या फिर हम सर्वाधिक फीमेल लिटरेसी रेट की बात करें, ये तीनों में ही रांची सबसे प्रथम स्थान पर आता है। दूसरा है सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या और तीसरा है सर्वाधिक विधानसभा क्षेत्र जो कि 7 हैं। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं।
शैक्षणिक फोर्थ क्वेश्चन है, शैक्षणिक शैक्षणिक सत्र 2021-22 में कुल नामांकन से कितने लाख कम किताबों की छपाई होने का डिसीजन लिया गया है, निर्णय दिया गया है। यानी कि टोटल दो हज़ार सत्रह जो सेशन 2020-21 है उसमें टोटल 40 लाख बच्चों का एडमिशन हुआ है, लेकिन किताबों की कितनी छपाई होने वाली है और ये उससे कितना कम है, ये सवाल में पूछा जा रहा है। आपके ऑप्शंस हैं दस दशमलव चार आठ लाख, ग्यारह दशमलव चार आठ लाख, बारह दशमलव चार आठ लाख या फिर तेरह दशमलव चार आठ लाख। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बारह दशमलव चार आठ लाख किताब कम छापने का डिसीजन लिया गया है। Around 12.48 lakh less books as compared to the total number of admissions have been ordered to be printed for the upcoming academic session 2021-22। यानी सेशन 2021-22 में स्कूली बच्चों को निःशुल्क किताब वितरण के लिए टेंडर की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इसके तहत अगले शैक्षणिक सत्र के लिए सत्ताईस लाख इक्यावन हज़ार तीन सौ पंद्रह सेट नई किताबें छापने का डिसीजन लिया गया है, जबकि सरकारी और सरकारी सहायता प्राप्त विद्यालयों की कक्षा एक से आठ तक लगभग चालीस हज़ार बच्चे नामांकित हैं। यानी कि अगर आप चालीस हज़ार से इस, इसको घटा देंगे तो ये अराउंड 12.38 लाख आता है, 48 लाख आसपास आता है। ऐसे में कुल नामांकन से लगभग बारह दशमलव चार आठ लाख सेट कम किताबों की छपाई होगी। शेष किताब की पूर्ति पुरानी किताबों से करने का निर्णय लिया गया है। फिफ्थ क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि फर्स्ट टाइम बिरसा मुंडा जो जूलॉजिकल पार्क है, जू है, उसमें first time animal exchange programme के तहत किसी जानवर को लाया गया है। क्वेश्चन है आपका, एनिमल एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत झारखंड के बिरसा जैविक उद्यान में कौन से जानवर को लाया गया है? ये 24 साल में पहली बार है कि इस जानवर को एनिमल एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत इस जू में लाया गया। ऑप्शन है शुतुरमुर्ग, भेड़िया, लोमड़ी या फिर बाघ। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भेड़िया। शुतुरमुर्ग से ही एक्सचेंज करके भेड़िया को लाया गया है। आइए इसके बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। एनिमल एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत झारखंड के बिरसा जैविक उद्यान में दो भेड़ियों, एक नर और एक मादा को लाया गया है। यहाँ आप फोटो देख सकते हैं इसका। तो आइए इसके बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। बिरसा जैविक उद्यान की स्थापना के 24 साल में पहली बार अब यहाँ पर्यटक पर्यटकों को भेड़िया देखने को भी मिलेंगे। इससे पहले इस जू में भेड़िया नहीं था। एनिमल एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत सीजीडी के स्वीकृति के बाद 19 नवंबर की सुबह कमला नेहरू जो जू इंदौर से पशु चिकित्सक डॉक्टर उत्तम यादव और संतोष सिंह पवार एक नर और एक मादा भेड़िया लेकर बिरसा जैविक उद्यान पहुंचे।
नर भेड़िए की उम्र तीन साल जबकि मादा की ढाई साल है। ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, इम्पोर्टेंट ये है कि किस जू से इन्हें लाया गया है, जिस जो है कमला नेहरू जू जो कि इंदौर में स्थित है। भेड़ियों के बदले बदले में जू से एक नर और एक मादा शुतुरमुर्ग कमला नेहरू जू भेजे गए हैं। यानी कि जो एक्सचेंज किया गया है वो किसके बीच में है? शुतुरमुर्ग यानी कि ऑस्ट्रिच और वुल्फ। ठीक, अब भेड़ियों के आ जाने से उद्यान में जानवरों की प्रजाति 83 से बढ़कर यानी कि तिरासी से बढ़कर चौरासी हो गई है। यह भी इम्पोर्टेंट है कि टोटल कितने जानवर अभी प्रेजेंट में है, 84। ठीक, कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो आपको पता होना चाहिए कि बिरसा मुंडा जैविक उद्यान रांची के ओरमांझी प्रखंड में स्थित है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में की गई थी। ओरमांझी से जब भी, भी ओरमांझी प्रखंड का जिक्र हो आपको याद आना चाहिए सबसे पहले कि कर्क रेखा जिन पांच जिलों से गुजरती है उसमें रांची भी शामिल है और रांची में जिस प्रखंड से गुजरती है उसमें आपका ओरमांझी और कांके प्रखंड आता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इस पर एक अलग वीडियो भी हम लोग बना के आपको देंगे। ठीक, अब प्रीवियस क्विज क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करते हैं। आयुष्मान भारत योजना के आधिकारिक पोर्टल नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के अनुसार झारखंड का कौन सा अस्पताल पहले स्थान पर है? यानी आयुष्मान भारत योजना को इम्प्लीमेंट करने में पहला स्थान झारखंड में किस अस्पताल का है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सदर अस्पताल रांची। बहुत लोगों ने ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर टिक किया था, लेकिन आंसर ए नहीं होगा, आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सदर अस्पताल रांची। आइए इसके बारे में थोड़ा एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। आयुष्मान भारत योजना के आधिकारिक पोर्टल नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के अनुसार रांची का सदर अस्पताल राज्य में पहले स्थान और पूरे देश में चौथे स्थान पर है इसे इम्प्लीमेंट करने पे की योजना में। आयुष्मान भारत योजना के तहत सदर अस्पताल रांची में इस साल पंद्रह हज़ार आठ सौ बयालीस मरीजों का इलाज हुआ है, जिससे अस्पताल को छः करोड़ रुपए सरकार के द्वारा दिया गया है। इस योजना के तहत सबसे ज़्यादा केस डिलीवरी का हुआ, जिसमें सामान्य प्रसव और सिजेरियन शामिल है। वहीं जनरल सर्जरी भी इसी योजना का एक हिस्सा है। आज के लिए आपका क्वेश्चन है, आयुष्मान भारत योजना के तहत राज्य के कितने जिलों के सरकारी स्कूल के छात्र छात्राओं को उस स्कूल का हेल्थ एम्बेसडर बनाया गया है? तो इसका ऑप्शंस है सिक्सटीन, सेवनटीन, एट्टीन या नाइनटीन। एक हिंट देते हैं, total number of aspirational districts कितना है झारखंड में, यानी टोटल आकांक्षी जिले कितने हैं। सभी आकांक्षी जिलों में ये हेल्थ एम्बेसडर का कॉन्सेप्ट लागू किया जा रहा है। तो आप इसका आंसर हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं। आज का वीडियो आपको कैसा लगा ये भी आप हमें कमेंट बॉक्स में लगाएं। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगता है, मददगार लगता है, आप इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि यही हम लोगों के लिए मोटिवेशन का काम करता है। तो चलिए मिलते हैं झारखंड के अगले करंट अफेयर्स के वीडियो के साथ। Thanks for watching this video.